दोस्तों लॉकडाउन फोर स्टार्ट हो चुका है और ये लॉकडाउन थ्री जैसा ही है। तो दोस्तों सरकार के नियमों का पालन कीजिए, उनके गाइडलाइन का पालन कीजिए और अपने परिवार के साथ घर में सुरक्षित रहिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rajeev और स्वागत है आपका मेरे चैनल tech zara sa में। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि starmaker में सिंगिंग कैसे करते हैं। जी हाँ दोस्तों, starmaker me song kaise gate hain. आ, मेरा एक लास्ट video था जिनमें मैंने बताया कि starmaker क्या है, उसमें क्या-क्या ऑप्शंस है। अगर जिन लोगों ने वो मेरा Video नहीं देखा है तो वो I card पे क्लिक करके उस Video को देख सकते हैं या मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों Video को स्किप मत करना ताकि आप पूरी बातें जान सको कि इसमें सिंगिंग कैसे करते हैं। और जो लोग यहाँ पे Video पे मेरे चैनल पे नए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आने वाले Video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे। तो दोस्तों मैं आ गया हूँ अपने मोबाइल के स्क्रीन पे और आपको starmaker लॉगिन कर लेना है, जैसा कि मैंने लास्ट Video में बताया था, अपने फेसबुक आईडी, जीमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर से अकाउंट बना करके। और अगर आप सिंगिंग कर रहे हो, starmaker में कोई song गा रहे हो, तो आपको एक शांत कमरे में जाना चाहिए। वहाँ पे मत गाओ जहाँ पे आप नॉइस हो ज़्यादा, जहाँ पे ज़्यादा शोरगुल हो। तो गाना गाने के लिए आपको एक शांत जगह पे जाना होगा। तो फिर starmaker को खोलते हैं हम। ये ओपन हो रहा है। ओपन होने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। अब हमें गाना गाना है, तो गाना गाने के लिए हमें ये सिंग वाले बटन पे क्लिक करना होगा, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट क्लिक है, सिंग जो माइक बना हुआ है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इस वाले पेज पे बाय डिफ़ॉल्ट song दिए हुए हैं यहाँ पे कि आप इससे भी गाने चुन के गा सकते हो, चूज़ करके गा सकते हो। तो जैसे मान लो ये देख लो, बहुत सारे गाने हैं यहाँ पे। हॉट में कौन सा चल रहा है, शॉर्ट कौन सा है, शॉर्ट song भी गा सकते हो, बॉलीवुड ट्रेंडिंग कौन सा है, आर्टिस्ट वाइज, सेक्शन वाइज। लेकिन मान लो अगर मुझे कोई गाना इस वाले लिस्ट से नहीं गाना है, मुझे कोई गाना चूज़ करके गाना है, कोई गाना ढूंढ करके गाना है, कोई गाना फाइंड करना है, तो यहाँ पे जाएंगे ऊपर और जैसे मान लो मुझे गाना है पहला नशा, तो ये रहा वो song और इसके हम सिंग बटन पे टच कर लेते हैं गाने के लिए। अब ये song डाउनलोड हो रहा है ज़ीरो परसेंट और ये स्टार्ट हो गया। गाने का वाले स्क्रीन का कुछ इंटरफेस इस तरह से रहता है। चलिए मैं इसके बारे में एक एक करके बता देता हूँ क्या-क्या यहाँ पे रहता है। सबसे पहला ऑप्शन है ये जो एक म्यूज़िक सिंबल दिख रहा है ये वाला, इसमें गाइड रहता है, वोकल गाइड, तो इस वाले गाने में नहीं है और किसी किसी गाने में रहता है। उसके बाद बीच में ये इक्वलाइज़र का ऑप्शन बना हुआ है। ये इक्वलाइज़र अभी आप छोड़ दो, मैं आपको नेक्स्ट Video में इसको बताऊंगा कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, बेस्ट सेटिंग क्या है, क्या रखना है जो कि आवाज़ आपकी स्टूडियो जैसी हो जाए। तो फ़िलहाल आपको इस वाले सेक्शन में सिर्फ ये ध्यान रखना है कि जब भी आप गाना गाओ वॉल्यूम वाले बटन पे चले जाओ और आपका जो वॉइस है गाने के समय वो 15 होना चाहिए और म्यूज़िक 50 होना चाहिए, ये हमेशा याद रखना। और बैक आ जाते हैं और इसके बगल में एक ऑप्शन है डबल माइक का। डबल माइक कह सकते हो ये कोलैबोरेशन के लिए है, इस पर क्लिक करते हैं। इसमें ये है कि आप अपने गाने को एज ए डुएट पोस्ट कर सकते हो, यानी कि जब आप अपना गाना पोस्ट करोगे एज ए डुएट तो आपके गाने को कोई ज्वाइन कर सकता है। जैसे कि इस गाने की अगर बात करें पहला नशा, तो इसका पहला पार्ट स्टार्ट होता है फीमेल और सेकंड पार्ट जो ब्लू से देख रहे हो आप वो मेल version के लिए। तो आप सिंग पार्ट ब्लू वाला गाओगे, ब्लू वाला पार्ट आपके लिए, तो आप ऐसे कर सकते हो। या फिर अगर आप किसी के गा इसी गाने को आ, किसी का ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन डुएट पे जाना होगा आपको। और अगर आप मेल हो तो फीमेल वाला version चुन लो, और अगर आप फीमेल हो तो मेल वाला version चुन लो। यहाँ से बैक आ जाते हैं, सॉरी एक बार फिर से जाना होगा हमें सिंग वाले बटन पे। तो ये बात रही डुएट की। अब बात है कैमरे की। अगर आप video song गाना चाहते हो तो आपको अपने कैमरे पे क्लिक करना होगा। ये देखो आप, ये कैमरा ऑन हो गया, यहाँ से आप video song गा सकते हो। इसमें भी बहुत सारे ऑप्शंस है कि आप वीडियो में इफ़ेक्ट लगा सकते हो, जैसे कि ये नीचे उसके कैमरे के नीचे एक ब्यूटी इफ़ेक्ट है, ये देख सकते हो, बहुत सारे इफ़ेक्ट है, आपकी इच्छा है जो भी लगा सकते हो। अभी फ़िलहाल नन कर देते हैं। और उसके नीचे है एक फ़िल्टर का ऑप्शन जिससे कलर चेंज होता है, ये देख लो आप। तो मैं फ़िलहाल इसको अर्बन पे रख देता हूँ। और उसके नीचे है वीडियो का एस्पेक्ट रेशियो, यानी स्क्रीन का रेशियो क्या रहेगा। अगर आप एक बार टच करोगे तो ये छोटा हो जाएगा, फिर से एक बार टच करोगे ये बड़ा हो जाएगा। और उसके ऊपर एक चीज़ रह गया था कि इसमें एक टाइमर सेट कर सकते हो कि आप जब video song गाओगे तो वो कितनी देर बाद आपका स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ तीन सेकेंड है, फिर टच करते हैं छः सेकेंड, फिर ऑफ। अभी फ़िलहाल तीन सेकेंड रहने देते हैं। और कैमरे पे फिर से टच करोगे तो ये ऑफ हो गया। तो चलिए गाने को स्टार्ट करते हैं। और गाने के दौरान मैं इस गाने के म्यूज़िक को म्यूट रखूँगा क्योंकि कॉपीराइट स्ट्राइक का खतरा बना रहता है, आपको भी पता है। तो चलिए मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। ये सिंगिंग स्टार्ट हो चुकी है।
ये यहाँ पे सिर्फ मैं एग्जांपल के लिए दिखा रहा हूँ आपको। और एक चीज़ आप देखो, ये जो टिक के बगल में एक headphone का सिंबल बना है, जब आप इस पर टच करोगे तो आपके ईयरफोन में अपने खुद की आवाज़ आपको सुनाई पड़ेगी, जो कि आपको आपको गाने में काफ़ी हेल्प करेगी। और ऊपर जो एक बार चल रहा है, अगर आप उसके अकॉर्डिंग गाते हो तो आपको पॉइंट्स मिलते हैं। और जब आपका गाना फाइनलाइज हो जाता है तो आपको D grade, C grade, B plus, A plus, A plus plus ऐसे करके ग्रेड मिलते हैं। ये देखो गाना फिनिश हो चुका है। क्योंकि ये मैंने सिर्फ एग्जाम्पल के लिए लिया था तो ज़्यादा मार्क्स नहीं आए हैं और ये डी ग्रेड मिला। तो ये गाना हो चुका है रिकॉर्ड। और यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है कि आपको गाना पोस्ट करना है या ड्राफ्ट करना है। तो आप देख रहे हो कि एक ऊपर ऑप्शन है राइट हैंड साइड में ड्राफ्ट का ऑप्शन, जो आप, तो आप ड्राफ्ट पे क्लिक कर सकते हो। अगर आपको गाना सेव करना है तो आप इस गाने को ड्राफ्ट में सेव कर सकते हो। लेकिन ड्राफ्ट में सेव करने से पहले आप अपने वॉइस को हंड्रेड परसेंट और म्यूज़िक को फिफ्टी परसेंट रखना और इफ़ेक्ट को हॉल या फिर डिस्टेंस में रखना। फ़िलहाल आपके लिए सेटिंग ये है। नेक्स्ट वीडियो में मैं बता दूंगा कि और सेटिंग क्या है इक्वलाइज़र की। उसके बाद आप देख रहे हो यहाँ पे एक कवर पिक्चर है, आप इस पे जा कर के अपने कवर की पिक्चर चेंज कर सकते हो अपने गैलरी से, या फिर यहाँ पे स्लाइड शो बना सकते हो। अब आप देख रहे होगे यहाँ पे एक ऑप्शन है at the rate. At the rate मैं अपने फॉलोइंग को मतलब मेंशन कर सकता हूँ कि मैं ये गाना पोस्ट कर रहा हूँ, तो डायरेक्ट उसके पास नोटिफिकेशन जाएगा। जैसे मैंने पहले वाले को सिलेक्ट कर लिया तो यहाँ पे वो नोटिफिकेशन आ गया, वो ऐड हो चुका है। फ़िलहाल मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, मुझे नहीं भेजना। और दूसरा है ऑप्शन है हैशटैग। हैशटैग का यूज़ गाने को रैंक कराने के लिए, पॉपुलर कराने के लिए किया जाता है। तो जैसे मैं इसको यूज़ कर लेता हूँ हैशटैग पहला नशा, तो ये देखो आप पहला नशा ये आ चुका है, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और इस तरह से हैशटैग लगा सकते हैं और आप अपने गाने को रैंक करा सकते हैं। तो फ़िलहाल गाने को हम पोस्ट करते हैं और ये पोस्ट पे क्लिक कर देते हैं। तो आप देख रहे हो ये गाना पोस्ट हो रहा है, ये प्रोसेसिंग हो रहा है गाने का। ये डिपेंड करता है आपके इंटरनेट की स्पीड पे। बस हो ही चुका है।
और इस तरह से आपका गाना पोस्ट हो जाता है। तो उम्मीद है कि आपको Video देखने के बाद सारी बातें समझ में आ गई होगी कि starmaker में सिंगिंग कैसे करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको Video ज़रा सा भी पसंद आया हो तो please like, share and subscribe करना मत भूलना।